यहाँ पर बात करते हैं New Zealand women versus Bangladesh women's के बीच जो टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा। देखो एक चीज़, न्यूजीलैंड अपने घर पे खेल रही, बांग्लादेश गई है न्यूजीलैंड। और वैसे देखा जाए तो न्यूजीलैंड वुमेन्स की टीम काफ़ी ज़्यादा स्ट्रोंग है और इनके विन करने के चांस अधिक है। तो हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा न्यूजीलैंड वुमेन्स के पक्ष में ही टीम बनाने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों अगर यदि न्यूजीलैंड वुमेन और बांग्लादेश वुमेन्स का मैच अगर यदि आप खेलना चाहते हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना, क्योंकि यहाँ पर फाइनल टीम मिलेगी, फाइनल अपडेट मिलेगी, सारा कुछ मिलेगा। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है। तो दोस्तों जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देखते होंगे, ये हो गया डिस्क्रिप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे नीचे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिखाई देगा, इस ब्लू वाले पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहाँ पर दिखेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना है। वहीं पर मिलेगी फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी होता है, मैंने कई बार आप लोगों को फ्री में जीएल विन करवाया है, तो इस वजह से हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए। मेरे भाई हमारा टेलीग्राम चैनल इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है। तो दोस्तों न्यूजीलैंड वुमेन और वेस्ट इंडीज वुमेन्स के बीच पांच टी ट्वेंटी मुकाबला खेला गया था आपस में। तो यहाँ पर देख सकते हैं क्या रहा था रिजल्ट। यहाँ पर वेस्ट इंडीज ने पहले बल्लेबाजी किया, यहाँ पर देख सकते हैं सूजी बेट्स ने यहाँ पर पार्ट टाइम गेंदबाजी के रूप में तीन विकेटें ले गए, ई कार्सन ने यहाँ पर दो विकेटें और एफ जॉन्स ने जो कि स्पिन गेंदबाजी करते मेडन के साथ दो विकेटें ले गए थे। बाकी सोफिया डिवाइन एक ही ओवर डाली थी, एमिला के चार ओवर जरूर डाली, कोई विकेटें नहीं मिला था। न्यूजीलैंड की बल्लेबाजी देखी जाए यहाँ पर वेस्ट इंडीज के सामने सोफिया डिवाइन ने यहाँ पर तेईस रन की जरूर अच्छी पारी खेली, सूजी बेट्स यहाँ पर तेरह, बी हॉलीडे एक रन, एमिला के यहाँ पर पच्चीस, एम ग्रीन बत्तीस रन यहाँ पर मारी। लेकिन यहाँ पर बी हॉलीडे की जगह यहाँ पर जी प्लाइमर जो इनका ये है ये आने वाले हैं। तो सारा कुछ हम लोग देख लेंगे अभी जब मैं कॉम्बिनेशन बताऊंगा। इनके अलावा दोस्तों चौथा टी ट्वेंटी मुकाबला देखा जाए तो यहाँ पर सुपर ओवर यानी कि टाई हो गया था। न्यूजीलैंड ने पहले बल्लेबाजी करते हुए यहाँ पर देख सकते हो एक सौ ग्यारह रन बनाए थे, एमिला केर के उनचास रन जो कि सर्वाधिक था, और इनके अलावा लास्ट का एल डाउन का सत्रह। गेंदबाजी देखी जाए वेस्ट इंडीज के सामने यहाँ पर न्यूजीलैंड की तो गेंदबाजी सोफिया डिवाइन ने तीन विकेटें ले गए, जे केर दो, एच जॉनसन ने भी दो विकेटें ले गए, तो अच्छी गेंदबाजी जरूर रही। इनके अलावा दोस्तों तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला का भी स्कोर कार्ड देख लेते हैं। एफ जॉनसन ने यहाँ पर तीन विकेटें ले गए, ई कार्सन दो, सूजी बेट्स ने यहाँ पर दो विकेटें ले गई। अब बात करें यहाँ पर न्यूजीलैंड के बल्लेबाजी की, सूजी बेट्स सोफिया डिवाइन दोनों पूरी तरह से फ्लॉप रहे। जी प्लाइमर ने यहाँ पर बारह run, Amelia Kerr zero, M Green यहाँ पर उनचास जड़े थे और एल डाउन सोलह। लगभग इस मैच में इस प्रकार से ही प्लेइंग इलेवन होने वाली, ये सब प्लेयर खेलने वाले। एल डाउन की जगह शायद बी हॉलीडे खेलती हुई नजर आएगी। दोस्तों अब स्कोर कार्ड हम लोग देखते हैं, जब न्यूजीलैंड वुमेन और बांग्लादेश वुमेन आपस में खेली थी तो क्या रहा था रिजल्ट। काफ़ी टाइम पहले खेली थी, तो यहाँ पर देख सकते हो न्यूजीलैंड वुमेन ने यहाँ पर इक्यानवे रन पे ऑल आउट हो गई। वाह भाई क्या गजब की गेंदबाजी बांग्लादेश वुमेन ने किया था। सोफिया डिवाइन आरपी रिस्ट यहाँ पर देख सकते हो ओपन आई थी। इनके अलावे देखा जाए तो यहाँ पर एम ग्रीन ग्यारह, यानी सारे के सारे फ्लोप रहे थे बांग्लादेश की तरफ से। एस खातून जो कि ज़बरदस्त स्पिन गेंदबाजी करती है, तीन विकेटें ले गया। आर मोनी ने यहाँ पर चार विकेटें और आर अहमद दो विकेटें ले गए। क्या गजब की गेंदबाजी की इनकी लास्ट के गेंदबाजों ने, शुरुआती गेंदबाजों ने अच्छी इकोनॉमिक साथ जरूर की। इक्यानवे पे ऑल आउट कर दिया, ऐसा लग रहा था न्यूजीलैंड यहाँ पर लॉस कर जाएगी, लेकिन फिर से न्यूजीलैंड ने भी कड़क गेंदबाजी किया। इन सुल्ताना जो कि इनके विकेट कीपर काफ़ी बढ़िया विकेट कीपर है, इक्कीस रन की पारी खेली। और इनके यहाँ पर गेंदबाज देखा जाए एल के स्पेरक जो कि स्पिन गेंदबाजी ये भी ज़बरदस्त करती है, इन्होंने भी तीन विकेटें ले गए। एस जॉनसन जो कि फास्ट गेंदबाजी करते ये तीन विकेटें ले गए। और एमिलिया केर की बात करें स्पिन गेंदबाजी से इन्होंने भी एक विकेट, सोफिया डिवाइन को एक विकेट मिला था। तो इस प्रकार से दोनों आपस में खेली थी, तो ये रहा था रिजल्ट। तो दोस्तों लास्ट मुकाबला बांग्लादेश जो है श्रीलंका India के खिलाफ खेल के आ रहे हैं। श्रीलंका के खिलाफ गेंदबाजी देखी जाए तो आर अहमद दो विकेटें ले गए, एफ खातून को एक विकेट और एस मंगला ने यहाँ पर एक विकेट ले गए। जे आलम काफ़ी बढ़िया फास्ट गेंदबाजी करती, देखने में भी काफ़ी खूबसूरत नजर आती है। तो बांग्लादेश की यहाँ पर बल्लेबाजी देखी जाए तो इन सुल्ताना बारह जो कि उच्चतम रहा था, पूरी तरह से यहाँ पर फ्लॉप हो गई सैंतीस पे सात। तो दोस्तों बांग्लादेश यहाँ पर पाकिस्तान के खिलाफ खेला थी, ये स्कोर कार्ड हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर बांग्लादेश की यहाँ पर पारी देखी जाए तो कुछ खास नहीं रहा। एस खातून चौबीस जड़ी जो कि उच्चतम रहा। गेंदबाजी देखी जाए बांग्लादेश का जो एक विकेट यहाँ पर गवाई थी वो एस खातून ने ही लिया था और वैसे वन साइडेड लॉस हो गया। इनके अलावा अपने India के खिलाफ जब ये इन्होंने खेली थी तो यहाँ पर देख सकते हैं इनका गेंदबाजी देखी जाए आर अहमद अंत पे आके तीन विकेटें ले गए, हालांकि इनको पिटाई पड़ी, एस खातून को एक विकेट मिला। बल्लेबाजी 107 पे ऑल आउट हो गई। यहाँ पर एफ हाक्यू ने भी अच्छी शुरुआत दी, तीस रन की पारी खेली, एम खातून इक्कीस और यहाँ पर एन सुल्ताना ने यहाँ पर छत्तीस, लेकिन जितने गेंद लेकर इन्होंने खेला लक्ष्य का पीछा करने के लिए काफ़ी नहीं था और यहाँ पर उनसठ रनों से बांग्लादेश वुमेन्स को हार का सामना करना पड़ा। तो मेरे भाई यार कुछ देखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं, सीधा कॉम्बिनेशन देखेंगे। लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। जैसे कि फ्री में टी शर्ट अपडेट था, सारे भाइयों को मैंने दिलवाया, जिनको अभी भी चाहिए टेलीग्राम चैनल पर वीडियो पिन है, उनकी सहायता से आप आसानी से मंगा सकते हो। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। दोस्तों विकेट कीपर, विकेट कीपर की बात करें सबसे बढ़िया विकेट कीपर एन सुल्ताना अनुभवी है। जे एम सी फाइडन को हम लोगों ने न्यूजीलैंड वुमेन डोमेस्टिक में देखा है, काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है। क्या ये खेलेंगे और खेलेंगे तो इनका बल्लेबाजी थोड़ा सा नीचे आएगा और एन सुल्ताना तीन नंबर पे आपके आने के पूरे पूरे संभावना है। इनके अलावा देखा सूजी बेट्स को आपको आंख बंद करके पिक करना चाहिए। इनके अलावे अभी किन्हीं के ऊपर हम लोग थोड़ा सा भी नज़र नहीं डालेंगे, सीधे चलेंगे ऑलराउंडर सेक्शन में जो कि काफ़ी बढ़िया है। Sophia Devine, Amelia Kerr, R Ahmed, ये तीन को फिक्स पिक कर ही लेना है। गेंदबाजी की बात करें इस खातून के यहाँ पर पिक करेंगे, एच जॉनसन को पिक करेंगे। अब यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर एल ताहुहू खेलेंगे तो एल ताहुहू को पिक करेंगे या फिर जे केर खेलते हैं तो जे केर को पिक करेंगे। तो यहाँ पर एक जैसे कौन सा गेंदबाज खेलने वाले हैं। अगर यदि यहाँ पर खेल रहा है तो मैं यहाँ पर फिलहाल के लिए एलताहू के खेलने के चांस है, तो एलताहू को मैं यहाँ पर पिक कर लूँगा। अब बांग्लादेश की तरफ से देखी जाए बल्लेबाजी में एम खातून या एफ हाक्यू, इन दोनों को पिक करना तो बनता है, काफ़ी बढ़िया रिकॉर्ड है इन दोनों का। तो यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, सीधे तौर पे मैं यहाँ पर एम खातून और एफ हाक्यू अभी दोनों को फिलहाल पिक मैं कर लेता हूँ। गेंदबाजी के नज़रिया से देखा जाए तो यहाँ पर मैं एक्स्ट्रा गेंदबाज इनका लेने वाला हूँ एफ जॉन्स को, जो कि काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी करती है, या फिर ई कार्सोन खेलेगी थी कार्सोन को, तो इन दोनों में से किसी एक के साथ मैं जाने वाला हूँ। ऐसा हमारा टीम होगा और हो सकता है मैं यहाँ पर जी प्लाइमर को भी मैं यहाँ पर पिक कर सकता हूँ, एम खातून या फिर एफ हाक्यू किसी एक को ड्रॉप करके, जो तीसरे नंबर पे आएगी। अगर यदि तीसरे नंबर पे एमिला केर ही आती है तो ये तो काफ़ी बढ़िया बात हो जाएगा। कैप्टन वाइस की बात किया तो एमिला केर कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन है। वीसी सोफिया डिवाइन को ही देना चाहिए। पार्ट टाइम के रूप में अभी ये गेंदबाजी करते, कई बार फुल टाइम गेंदबाजी कर देती है, सामने कमजोर टीम है तो बल्लेबाजी भी आक्रामक कर सकती है। तो दोस्तों फिलहाल के लिए आपको ये टीम सेव करके रख लेना है, लेकिन ये टीम हमारा फाइनल बिल्कुल नहीं है। फाइनल टीम जो आएगी वो हमारी Telegram channel domestic playing eleven पे आएगा। तो फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ, सीधा मिलता हूँ इस मैच के अपडेट के साथ।